Hello friends, नमस्कार। मेरा नाम है Ravi, Desire Academy YouTube channel में आप सबका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो लेक्चर की सीरीज़ में हम nonexactdifferentialequation को किस तरह से सॉल्व करते हैं वो देख रहे हैं। हमने दो केसेस अभी कुछ दो केसेस और उसके एग्जाम्पल अभी हमने कर लिए, उसके वीडियो हमने यूट्यूब पे अपलोड कर दिया। अगर आपने नहीं देखे तो अब तक वो देख लीजिए। Non exact differential equation exact में क्या डिफरेंस है वो भी आप देख लीजिए, तो यहाँ से आपको समझने में बहुत आसानी होगी। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने देखा था कि भाई इस तरह से differential equation दिया हुआ था, इसमें भी यही सेम है। आज हम जो है दो अलग अलग केसेस को एक साथ करेंगे। कैसे है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ऐसे भी है, ये थोड़ा जो है वो इंपॉर्टेंट केसेस है। इसके एग्जाम्पल कई तरह कई बार पूछे जाते हैं directly G T exam point of view से, या फिर कोई किसी भी गेट और नेट के इवन जीसेट एग्जाम, मतलब जो भी स्टेट लेवल एलिजिबिलिटी टेस्ट में होता है वहाँ पे पूछे जाते हैं। तो let M d x plus N x d y is equal to zero be given differential equation है। अभी यहाँ पे हम नॉन एग्जैक्ट की बात कर रहे हैं, तो ये जो है नॉन एग्जैक्ट के लिए ये जो है वो सेटिस्फाई करेगा। सो ये क्या होगा, नॉन एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा, ठीक है, nonexactdifferentialequation होगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, अब नॉन एग्जैक्ट है तो फिर यही कंडीशन होगी कि del M upon del y that not equal to del N upon del x, ठीक है। तो इसका मतलब इक्वल नहीं है, तो इन दोनों का अगर मैं डिफरेंस निकालूं del N upon del x या फिर del N upon del x minus del M upon del y, तो ये भी not equal to zero का। क्यों? क्योंकि ये दोनों इक्वल नहीं है। इन दोनों का डिफरेंस निकालने के बाद हम क्या कर रहे हैं कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर, हमने पहले भी बात की थी पिछले वीडियो लेक्चर्स में भी कि जो ये केसेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंटीग्रेटिंग फैक्टर के हिसाब से ही अलग अलग है, ठीक है, नहीं तो बाकी मेथड जो है वो सेम है। हम क्या करते हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इस केस में कैसे निकाला जाए, तो ये जो है वो हम सेकंड क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे। ये जो डिफरेंस आया उसको हम किस जो हमें दिया है M d x plus N d y equal to zero, इसको मैं एम से डिवाइड करूँ या एन से, ताकि ये क्या बन जाए, सिर्फ फंक्शन ऑफ आइदर एक्स हो जाए या फिर फंक्शन ऑफ वाई हो जाए। तो यहाँ पे क्या किया कि ये दोनों डिफरेंस ले, del M upon del y minus del N upon del x, ठीक है, और आइदर ये भी ले सकते हैं। दोनों में से डिफरेंस क्या है, अगर यहाँ पे m है तो मैं उसको n से डिवाइड करूंगा, अगर यहाँ पे पहले n है तो मैं उसको m से डिवाइड करूंगा, ठीक है। तो ये डिफरेंस लेने के बाद हम देखते हैं, चेक करते हैं कि भाई ये जो डिफरेंस है उसको मैं m से डिवाइड करूंगा तो क्या फंक्शन ऑफ x बचता है, या फिर जो ये डिफरेंस है उसको मैं अगर m से डिवाइड करता हूँ, सॉरी यहाँ पे n से, यहाँ पे अगर मैं m से डिवाइड करता हूँ तो क्या फंक्शन ऑफ y रहता है। तो ये जो है वो मस्ट भी क्या होना चाहिए, must be function of x और इधर must be function of y, तो x होना चाहिए या फिर फंक्शन ऑफ y होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो ये डिफरेंस है उसको, ये जो है फंक्शन ऑफ x होगा तो उसको एफ एक्स बोल दिया, मान लीजिए यहाँ पे फंक्शन ऑफ y रहता है तो इसको जी वाई बोल दिया। तब जाके इंटीग्रेटिंग फैक्टर का जो फॉर्मूला है वो है I F ने की integrating factor equal to e power f x d x और I f equal to e power g y d y. ये जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, फिर तो हमारी सेम मेथड है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर से गिवन differential equation को मल्टीप्लाई करेंगे, जो मल्टीप्लाई मतलब जो रिजल्टिंग differential equation होगा वो हमारा एग्जैक्ट होगा, तो उसको एग्जैक्ट की मेथड से सॉल्व करेंगे। एग्जैक्ट को कैसे सॉल्व करें वो हमने पिछले वीडियो लेक्चर में हमने सब डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो आज देखिए ये एक एग्जाम्पल देख रहे हैं कि जो differential equation है वो कैसा है। अभी हमें डायरेक्टली कोई भी पता नहीं चलेगा कि भाई ये कौन सी केसेस अप्लाई होगी। जो फर्स्ट केस था हमारा वो था होमोजीनियस के लिए, जो सेकंड था वो था फंक्शन ऑफ एक्स वाई। मैं यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ फंक्शन ऑफ एक्स वाई, यहाँ पे y d x plus function of x y x d x x d y equal to zero. ये था हमारा सेकंड केस था। फर्स्ट केस था उसमें हम क्या देख रहे थे, जो हो वो एम और एन क्या हो, होमोजीनियस हो। अभी हम केस थ्री की बात करें, केस थ्री केस थ्री में अभी हमने क्या डिस्कस किया कि आपका यहाँ पे m क्या है, m equal to two y cube minus eight and n equal to क्या है, फाइव एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। ये आपके पास m और n है। तो ये भी देखिए क्या ये होमोजीनियस है, यहाँ पे y cube है, यहाँ पे एक्स वाई स्क्वायर है, पर यहाँ पे जो सेकंड टर्म्स है इसका मतलब कि ये होमोजीनियस नहीं है। सेकंड केस में function of x y into y होना चाहिए। क्या आपको इस उस ये जो इक्वेशन है उसको इस तरह से लिख रहे हैं? नहीं। तो हमारे पास जो केस थ्री है वो है। केस थ्री में हम क्या करते हैं पहले कि भाई ये नॉन एग्जैक्ट है या नहीं, उसके लिए तो हम चेक करेंगे ही करेंगे। Del m upon del y, तो यहाँ पे होगा three into six y square and del n upon del x that equal to five y square. तो ये जो डिफरेंस है दोनों का, मतलब दोनों जो है वो सेम नहीं है, मतलब जो given differential equation is non exact. So given differential equation is non exact, non exact है, ठीक है। नॉन एग्जैक्ट है तो हम दोनों में से ये फर्स्ट केस था, सेकंड केस था, इस केस में जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है one upon x m plus y, इसमें x m minus y n. यहाँ पे जो थर्ड केस है उसमें हम क्या कर रहे हैं कि दोनों फर्स्ट और सेकंड केस तो अप्लाई नहीं हो रहे। अब हम कर रहे हैं del m upon del y minus del n upon del x, ठीक है। देखिए इन दोनों को मैं अगर मतलब इसका दोनों का सब्सट्रैक्शन करूँ तो वो क्या बन रहा है, फंक्शन ऑफ वाई, उसको मैं यहाँ से अगर रिप्लेस करूँ जो, तो वो क्या होगा, फंक्शन ऑफ एक्स ही बचेगा। क्या क्या del m upon del y यानी कि six y square minus five y square that is equal to y square. आप यहाँ से del n upon del x minus ये भी कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि मैं कोई ये कर रहा है कि del n upon del x, तो यहाँ पे आएगा माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है। तो दोनों केसेस में सेम है। अभी देखिए हमारे पास क्या है, m, क्या मैं m से डिवाइड करूंगा, अगर मैं m से डिवाइड करता हूँ यहाँ पे ये, ये केस में हम कहा अगर n आ गया है तो उसको m से डिवाइड करेंगे। अगर मैं इसको m से डिवाइड करता हूँ तो वो भी फंक्शन ऑफ y तो बचेगा, फंक्शन ऑफ y तो बचेगा, उसमें भी आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर डिफाइन कर सकते हैं। खास ध्यान रखिए यहाँ पे x नहीं होना चाहिए। हमारे पास क्या है, वाई स्क्वायर। अगर मैं उसको m से डिवाइड करता हूँ तो one upon m, this is del n upon del x minus तो वन अपॉन एम, एम क्या है हमारे पास two y cube minus eight और यहाँ पे है हमारे पास वाई स्क्वायर। तो ये भी फंक्शन ऑफ वाई है, इसका भी डेरिवेटिव हम डिफाइन कर सकते हैं, इसका जो इंटीग्रेशन है वो भी हम डिफाइन कर सकते हैं, एज ए इंटीग्रेटिंग फैक्टर ये भी लिख सकते हैं। पर मान लीजिए कि यही कहीं पे एक्स है, क्या है यहाँ कहीं पे एक्स है, मान लीजिए कि एट एक्स हमको दिया हुआ है, ठीक है, होता अगर, तो हम इसको कंसिडर नहीं करते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाई भी है और एक्स भी है। हमारे पास जो रिजल्टिंग फंक्शन होना चाहिए वो आइदर वाई होना चाहिए आइदर एक्स होना चाहिए। ये जो है हमारे पास वाई स्क्वायर है, यहाँ पे भी माइनस वाई स्क्वायर, यहाँ पे प्लस वाई स्क्वायर। इसको मैं किससे डिवाइड करूँ, आगे आगे एम है तो मैं इसको अगर एन से डिवाइड करता हूँ, क्या करता हूँ एन से divide, so del m upon del y minus del n upon del x, so that is equal to one upon n. अभी यहाँ पे हम लोग को लग रहा है कि भाई ये तो फाइव एक्स वाई स्क्वायर पर रख के देखते क्या होता है, five into y square, y square से y square cancel, so we have one upon five x, ठीक है, वन अपॉन फाइव एक्स। तो ये भी क्या है फंक्शन ऑफ एक्स, ये क्या है फंक्शन ऑफ वाई। अभी हमें यहाँ पे चूज करना है, आपको इंटीग्रेशन किसका इजी पड़ेगा, ठीक है। इसका यहाँ पे टू वाई क्यूब है तो आपको यहाँ से हम आगे क्या कर रहे हैं, ये जो है हमारा है, ये जो है this is a function of g y. यहाँ से आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर दो तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो ये जो था वो केस थ्री था, कैसे पता चला कि भाई दो केस देखे उसमें मतलब हमारा जो एग्जाम्पल है उसमें नहीं आ रहा है तो केस थ्री आगे गए, ये केस थ्री और केस फोर दोनों एक साथ लेके चल रहे हैं हम यहाँ पे। तो फाइव एक्स है, ठीक है। अब मैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर अगर इस केस में डिफाइन करूँ, integrating factor that is equal to e power integration f x d x या फिर e power g y d y, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो है वो हम रखते हैं e power integration f x क्या है one upon five x d x that equal to e power one by five common, उसका होगा log x nothing but x to the power one by five, ये होगा। मान लीजिए किसी ने ये किया तो यहाँ पे क्या होगा that equal to e power integration g y, g हमारे पास क्या है y square upon two y cube minus eight d y. तो ये जो है वो क्या होगा, यहाँ पे टू है, इसका इंटीग्रेशन होगा सिक्स वाई स्क्वायर, यहाँ पे सिक्स नहीं है तो सिक्स से मल्टीप्लाई किया, सिक्स से डिवाइड किया, तो ये हम इसको अलग लिख रहे हैं, सिक्स से मल्टीप्लाई और सिक्स से डिवाइड, ठीक है। तो ये होगा। अब इसका e power one by six log mod two y cube minus eight, तो इसका होगा two y cube minus eight to the power one by six. तो ये देखिए ये भी इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, ये भी इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, क्या दो हो सकते हैं? हाँ हो सकता है।
आप कोई भी मेथड से जा सकते हैं। इसकी कंडीशन क्या है कि ये सिर्फ क्या होना चाहिए, फंक्शन ऑफ वाई ही होना चाहिए। अगर यहाँ पे x आ जाता है, मान लीजिए कि यही कि x था या फिर यही x था, तो ये हम कंसिडर नहीं करेंगे। यहाँ पे सिर्फ y है इसलिए हम इसको कंसिडर कर रहे हैं। तो देख ले क्या किया हमने, पहले क्लेम किया कि भाई given differential equation is non exact. Non exact है तो कौन से केसेस में ये अप्लाई हो रहा है, यहाँ पे ये होमोजीनियस भी नहीं है ना तो फंक्शन ऑफ एक्स वाई है, तो हम केस थ्री या फिर केस फोर, ये जो है वो केस थ्री बोला जाता है, ये जो है केस फोर बोला जाता है, ठीक है। पर हम यहाँ साथ लेके चले ताकि डिफरेंस देख पाए। तो हम क्या करते हैं, given differential equation non exact, दो केस अप्लाई नहीं हो रहे, केस थ्री अप्लाई किया, इसका डिफरेंशियल लिया तो वाई स्क्वायर, इसका लिया तो माइनस वाई स्क्वायर। अब हम चूज कर रहे हैं कि यहाँ से कौन सा ले, एम से डिवाइड करेंगे तो इसमें करेंगे, एन से करेंगे तो इसमें। बाकी जो रिजल्टिंग फंक्शन यहाँ पे हम डिवाइड करने के बाद जो रिजल्टिंग फंक्शन आता है वो या तो इस केस में एफ एक्स होना चाहिए, वन अपॉन एम वाले केस में वाई में होना चाहिए। तो यहाँ पे दोनों कंडीशन में सेटिस्फाई हो रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो this is our integrating factor, ठीक है। ये भी क्या है, हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास गिवन differential equation है उसको हम अपने इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम करते हैं, जो गिवन differential equation है उसको हम अपने इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई। तो मैं ये जो फर्स्ट है अभी ये ले रहा हूँ x to the power one by five. तो देखिए क्या होगा, if integrating factor equal to x to the power one by five, so multiply, हमारा ये जो है वो स्टेप फोर है, multiply given differential equation by integrating factor. जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है वो है x to the power five. तो हमारे पास यहाँ पे होगा two y cube x to the power one by five minus four into two तो eight x to the power one by five d x into plus five to the power one by five plus one, यानी कि one by five plus one तो six by five y square d y that equal to zero. तो ये जो है वो एग्जैक्ट होगा। अभी एग्जैक्ट है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, this will be exact differential equation. तो एग्जैक्ट है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, integration two y cube x to the power one by five minus eight d x plus integration five x y square d y equal to zero. हमारे पास यहाँ पे दो मेथड थी, हम इसको एज ए वाई कांस्टेंट, इसको भी एज ए एक्स कांस्टेंट कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे इजी कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, फ्री फ्रॉम वाई, तो इसमें ये होगा सेम होगा, तो यहाँ पे ऐसे करता हूँ treat y is constant, यहाँ पे होगा फ्री फ्रॉम x। अगर x से y को कांस्टेंट ट्रीट करते हैं, यहाँ पे उसका इंटीग्रेशन होगा two y cube x to the power one by five plus one upon उसका तो x to the power six by five upon six by five minus eight x to the power six by five upon six by five. यहाँ पे टर्म्स फ्री फ्रॉम एक्स तो पूरा इक्वल टू सी, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन लगाया तो सी, तो इसका होगा टेन बाई सिक्स या फिर हम इसको बोल सकते हैं five by three x to the power six by five y cube minus four और फाइव मतलब four twenty by three x to the power six by five equal to zero where c is an arbitrary constant. तो ये जो था ये भी एक क्या है आंसर है अपने गिवन differential equation का सॉल्यूशन का। अब यहाँ पे हम मान के चलते हैं ये जो हमने था इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या लिया अभी x to the power one by five, ठीक है। अब हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर लेते हैं two power y cube minus eight to the power one by six. ये जो था इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमने वो x to the power one by five लिया। अब मान के चलते हैं integrating factor is two y cube minus eight to the power one by six, ठीक है। ये जो है हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर है। अब देखिए यहाँ पे जो हमारे पास है गिवन differential equation को उससे मल्टीप्लाई करते हैं, multiply given differential equation by integrating factor. So we have this two y cube minus four, इसको अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ तो two two y cube minus eight, ये वन और उसकी one by six power, so one plus one by six power d x plus five x y square two y cube minus eight one by six d y equal to zero, ठीक है। तो ये है। अब देखिए ये क्या होगा, two y cube minus eight to the power यहाँ पे seven by six d x plus five x y square two y cube minus eight one by six d y equal to zero. This will be an exact differential equation. यहाँ पे क्या है, this will be an exact differential equation. तो उसका हम इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, तो integration two y cube minus eight seven by six d x plus five x y का इंटीग्रेशन यहाँ पे two y cube minus eight one by six d y equal to c, यहाँ पे क्या आएगा सी। तो इसमें भी एग्जैक्ट और नॉन एग्जैक्ट की जो मेथड है वही आएगी। यहाँ पे treat y as a constant और यहाँ पे आएगा टर्म फ्री फ्रॉम एक्स।
ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो y है वो पूरा टर्म्स क्या है, एज अ कांस्टेंट है, तो पूरा कॉमन यानी कि पूरा एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा सेवन बाय सिक्स इंटू क्या होगा x plus ये जो है फ्री फ्रॉम x में ये अगर जीरो मान लिया जाए तो पूरा जीरो मतलब पूरा इंटीग्रेशन जीरो हो जाएगा। So zero equal to c. ये जो है सेवन बाई सिक्स पावर है, इसको हम क्या कर सकते हैं two y cube minus eight seven into x by c that equal to c power something c हो जाएगा। इसको मैं सी वन भी बोल सकता हूँ, where c one equal to c power six, ठीक है। तो ये होगा पूरा two y cube minus eight x power six equal to c one, where c one is an arbitrary constant. तो यहाँ पे देखिए दो हमने मेथड अप्लाई किया, दोनों केसेस में ये सेम हो गया। पर ध्यान रखिएगा जब हमने बात की थी कि यहाँ पे जो था वो पिछला टर्म्स वो आइदर फंक्शन ऑफ एक्स होना चाहिए या फिर फंक्शन ऑफ वाई होना चाहिए, उसके हिसाब से इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम डिसाइड करेंगे। इसमें जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर था वो हमारा ये था, ये कभी कभी हो जाता है, ऐसा नहीं है कि दोनों इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो दोनों फंक्शन होंगे वो एफ वाई और जी वाई में होंगे, कभी कभी होते कभी कभी नहीं होते। तो इस केस में हमने क्या किया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, treat y as a constant, जो रिजल्टिंग एग्जैक्ट हो जाता है। तो अब आप तो एग्जैक्ट सॉल्व करने में माहिर हो गए होंगे, तो एग्जैक्ट कैसे सॉल्व करते हैं वो और डायरेक्ट आंसर, ठीक है। अब देखते हैं कुछ नेक्स्ट एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल टू। अब देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल टू हमारे पास है x plus two y square d x plus two x y d y equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे जो डी एक्स का कोफिशिएंट क्या होता है m, so we have m equal to x plus two y square, और जो n है यानी कि dy का कोफिशिएंट वो है हमारे पास टू एक्स वाई। तो हम यहाँ पे क्या फाइंड करते हैं पहले del m upon del y that equal to four y and del n upon del x that equal to two y, ठीक है। अब देखिए ये हमने फाइंड कर दिया, यानी कि क्या हुआ कि del m upon del y not equal to del n upon del x, so non exact है, ठीक है। यहाँ से हमें पता चल गया अभी differential equation वो है क्या है, नॉन एग्जैक्ट। अब यहाँ पे हम कौन सा केस अप्लाई करेंगे वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट केस था होमोजीनियस होना चाहिए, यहाँ पे टू वाई स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स है, तो होमोजीनियस नहीं है। फंक्शन ऑफ एक्स वाई होना चाहिए, यहाँ पे दिखाई दे रहा है पर यहाँ पे नहीं, तो दोनों केस तो अप्लाई नहीं होगी। अब हमारे पास आया केस थ्री, केस थ्री या फिर केस फोर, दोनों मिक्स में हम साथ लेके चल रहे हैं। देखिए यहाँ पे किस तरह से कि मान लीजिए मैं कर रहा हूँ del m upon del y minus del n upon del x, ठीक है, ये करते हैं, या फिर हम क्या करते हैं del n by del x minus del m upon del y. तो del m upon del y क्या है हमारे पास फोर वाई, ये है माइनस टू वाई, तो ये होगा टू वाई। इस तरह से यहाँ पे होगा two y minus four y, so that is minus two y. Now अब मैं इसको किससे डिवाइड करूँ, क्या मैं इसको n, ये जो m आगे है तो इसके n से डिवाइड करेंगे। सो, अगर मैं इसको n से डिवाइड करता हूँ तो वो बचेगा del m upon del y minus del n upon del x that equal to one upon two x y into two y So that equal to one upon x, ठीक है। ये क्या है, सिर्फ फंक्शन ऑफ x है। इस केस में हम क्या करते हैं, m से डिवाइड करते हैं। So del N upon del x minus del m upon del y। M से डिवाइड करूँ तो मेरे पास m है x plus two y square, x plus two y square, यहाँ पे क्या है माइनस टू वाई। तो क्या यहाँ पे फंक्शन ऑफ y है? देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास फंक्शन ऑफ x हो गया, यहाँ पे क्या फंक्शन ऑफ y है? This is not function of, not only function of y, x और y दोनों के फंक्शन है। तो इसको हम यहाँ पे अभी इंटीग्रेटिंग फैक्टर कंसिडर नहीं कर सकते, मतलब जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैलकुलेशन करना है हमें उसमें हम ये नहीं ले सकते, हम क्या लेंगे ये। तो इस केस में जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा वो होगा e power integration f x d x, e power one by x d x, that equal to log mod x equal to x। तो ये है वो क्या है हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इसमें नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या है x, इसलिए ये जो है वो फंक्शन ऑफ क्या है x और y दोनों का फंक्शन है, ना कि केवल y का। तो इसको हम यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे, पिछले में जो फंक्शन ऑफ y था इसलिए कंसिडर किया था। अब चलते हैं आगे। हमारे पास इंटीग्रेटिंग फैक्टर मिलने के बाद हम क्या करते हैं, multiply given differential equation, sorry थोड़ा नीचे लिखते हैं, multiply given differential equation by integrating factor that equal to सिर्फ क्या है x, ठीक है। तो ये जो है उसको हम x से मल्टीप्लाई करें तो so x into x plus two y square d x plus x into two x y d y that equal to zero. So this is x square plus two x y square d x plus two x square y d y equal to zero. ये जो है यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं, ये एग्जैक्ट ही होगा, चेक कर सकते हैं, नहीं तो ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया उसके बाद तो ये क्या होगा, एग्जैक्ट ही होगा। So this become an exact differential equation, ठीक है। ये क्या होगा, एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। सो इसको मल्टीप्लाई कर integration two x y square d x plus two x square y d y equal to c. यहाँ पे हमारे पास दो मेथड है, treat y as a constant या फिर यहाँ पे क्या होता है टर्म फ्री फ्रॉम x, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे हम फ्री फ्रॉम x करेंगे तो ये पूरा क्या होगा जीरो, मतलब इसका इंटीग्रेशन जीरो ही होगा। इसका देखिए x cube by three plus two x square y square by two that equal to c. So this is nothing but x cube by three plus x square y square equal to c, where c is an आर्बिट्ररी कांस्टेंट, जहाँ पे c क्या है, आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। तो ये था nonexactdifferentialequation के दो केसेस के दो अलग अलग एग्जाम्पल। पिछले केसेस में हम दोनों इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहाँ पे मिल सकते थे, यहाँ पे सिर्फ हमारे पास फंक्शन ऑफ एक्स मिला। इस तरह के कुछ एग्जाम्पल आप खुद से भी ट्राई कीजिएगा। ये था हमारा आज का दो केस, उसके दो एग्जाम्पल हमने किए। आप और एग्जाम्पल खुद से ट्राई कीजिएगा, हम भी कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे आपको और एग्जाम्पल दे पाए, आप उनको खुद से ट्राई कीजिए। उसके आंसर जो है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में करके देख सकते हैं, हम उसको चेक करेंगे या फिर पर्सनली आपको रिप्लाई भी करेंगे। ठीक है, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। उसके साथ साथ अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ऐसे ही वीडियो लेक्चर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं।